कक्षा दस, विषय-गणित, प्रश्नावली एक, वैदिक गणित। सूत्र परावर्त्य विधि से भाग। सूत्र परावर्त्य विधि से क्या करना है? भाग करना है। संख्या हमारे पास में है ग्यारह सौ चौपन भाग एक सौ तीन। इसको तो बोलते हैं हम भाजक, और ये क्या होता है? भाज्य। ये होता है भाजक, ठीक है। तो हमें भाग करना है। इसके लिए सबसे पहले देखनी है एक सौ तीन। हमें वही जो पहले निखिलम सूत्र में हमने किया था, निखिलम विधि से भाग में किया था, आधार मानना है कि आधार ये संख्या किसके नज़दीक है, तो ये है सौ के नज़दीक। तो आधार क्या हो जाएगा इसका, यहाँ लिखेंगे आधार, आधार इसका क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा आधार, ठीक है। उसके बाद में हमें ज्ञात करना होता है विचलन। विचलन, विचलन ज्ञात करने का सूत्र होता है संख्या माइनस आधार। तो संख्या हमारे पास में है 103 और आधार हमारे पास में 100, तो विचलन क्या हो जाएगा जीरो तीन। अब देखो 103 में से 100 घटाने पर तीन ही बचता है। जीरो तीन क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पर आधार में कितने जीरो है, दो जीरो है, तो यहाँ दो अंक बनाने होते हैं, इसलिए हमें दो अंक बनाए हैं, इसलिए जीरो लगा दिया, ठीक है। उसके बाद में हमें देखो सूत्र का नाम है परावर्तीय विधि, तो हमें अब यहाँ निकालना होता है परावर्तित अंक। परावर्त्य अंक हम तो लिखेंगे परावर्त्य अंक या परावर्तित अंक। ये कैसे लिखते हैं, जैसे ये संख्या जीरो तीन प्लस में है तो इसको हम क्या लिखेंगे, माइनस में लिखते हैं। अगर कोई संख्या माइनस में आ जाए तो उसको हम प्लस में लिखते हैं। तो जीरो का तो जीरो पर चाहे प्लस का चिन्ह लगाओ चाहे माइनस का लगाओ, ये तो जीरो ही रहता है। तीन क्या हो जाएगा, माइनस का ऊपर का चिन्ह लग जाएगा। अब वही मैंने बताया था भाग में तीन लाइन खींचते हैं इस प्रकार, ठीक है। उसके बाद में जो यहाँ लिखते हैं उसको बोलते हैं भाजक। 103 ये क्या होता है, भाजक होता है, ठीक है। और यहाँ पर नीचे क्या लिखते हैं, परावर्त्य अंक लिखते हैं। तो परावर्त्य अंक हमारे पास में है जीरो और तीन, जीरो तीन लिख दिया परावर्त्य अंक। उसके बाद में इन संख्याओं को लिखते हैं। तो देखो आधार में दो जीरो है तो दो अंक बाहर लिखेंगे, इसके दो अंक बाहर लिखेंगे, पाँच और चार, इन दोनों को हमने बाहर लिख दिया, बाकी बच गया उनको अंदर इस प्रकार लिखना है। अब तो पहली संख्या सेम की सेम उतारनी है, तो एक का तो एक, ठीक है। इसके बाद में यहाँ लिखेंगे संकेत। संकेत, संकेत में पहला क्या लिखेंगे, जो एक है इसका इस जीरो तीन से गुणा करना है, तो क्या लिखूंगे एक गुणा जीरो तीन। तो गुणा करेंगे तो एक को तो क्या आ जाएगा जीरो तीन माइनस का, ठीक है, माइनस का ही था तो सेम संख्या आ जाएगी। तो ये संख्या तो हमने सीधी की सीधी यहाँ उतार दी थी, ठीक है। हम देखो यहाँ जीरो है तो इसको तो यहाँ लिखना है, जो ये माइनस का तीन है इसको यहाँ लिखना है। अब इन दोनों को जोड़ेंगे, एक में ज़ीरो जोड़ा तो कितना आया? एक आया। फिर नंबर दो संकेत में क्या करना है? इस एक को इससे गुणा करना है। तो एक गुणा ज़ीरो तीन तो हमारे पास में क्या आ जाएगा? ज़ीरो तीन माइनस का। तो अब इन दोनों को क्या लिखेंगे? ज़ीरो यहाँ माइनस का तीन यहाँ। तो देखो चार में से माइनस का तीन गया कितना बचा? एक। पाँच में से माइनस का तीन गया कितना बचा? दो। तो ये वाली संख्या तो हमारी हो जाएगी भागफल, और ये संख्या क्या हो जाएगी? शेषफल। क्वेश्चन नंबर सत्रह, तेरह सौ अठावन में भाग देना है एक सौ तेरह का। तो एक सौ तेरह किसके नज़दीक है? सबसे पहले यहाँ क्या लिखेंगे? आधार। तो आधार आधार कितना हो जाएगा? सौ। उसके बाद में विचलन। विचलन कैसे ज्ञात करते हैं? संख्या माइनस आधार। तो संख्या हमारे पास में कितनी है? एक सौ तेरह। आधार हमारे पास में सौ, तो विचलन कितना हो जाएगा? तेरह। एक सौ तेरह में से सौ गए तेरह। अब क्या ज्ञात करना है? परावर्तीय अंक। परावर्तीय अंक देखो दोनों ही किसके हैं? प्लस के हैं तेरह, तो इनको क्या लिख देंगे? माइनस के। तो लिखेंगे माइनस एक और माइनस का तीन। अब क्या करना है? वही तीन लाइन, इस प्रकार लाइन, ठीक है। यहाँ लिखते हैं भाजक, तो भाजक कितना है? एक सौ तेरह। यहाँ लिखते हैं परावर्त्य अंक माइनस एक माइनस तीन, और देखो आधार में कितने ज़ीरो, दो ज़ीरो, तो दो अंक बाहर आ जाएंगे, पाँच और आठ, बाकी इसके अंदर। पहला अंक सेम का सेम उतारना है, ठीक है। यहाँ लिखेंगे संकेत, संकेत में नंबर एक, इस एक की इन दोनों से क्या करनी है? गुणा करनी है, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे एक गुणा माइनस का तेरह, तो क्या आ जाएगा? माइनस तेरह। तो माइनस एक तो यहाँ लिखेंगे, माइनस का तीन यहाँ लिखेंगे। वही तीन में से एक गया कितना बचा? दो। तो नंबर दो संकेत में क्या लिखेंगे? जो दो है इसकी गुणा करनी है, दो इंटू एक और माइनस तीन से गुणा, तो आ जाएगा दो और छः। अब यहाँ लिखेंगे दो तो लिखेंगे यहाँ माइनस का, छः लिखेंगे यहाँ माइनस का। आठ में से छः गया दो, देखो यहाँ पाँच है, पाँच में यहाँ देखो माइनस का जोड़ लो कितना हो जाएगा? पाँच हो जाएगा। पाँच में से पाँच गया जीरो, तो ये हो जाएगा भागफल, ये हो जाएगा शेषफल।
क्वेश्चन नंबर अठारह, चौदह सौ बत्तीस में भाग देना है अट्ठासी का। वही अट्ठासी किसके नज़दीक है? सौ के नज़दीक है। तो आधार सौ, उसके बाद में विचलन, सूत्र क्या है? संख्या माइनस आधार। संख्या हमारे पास में अट्ठासी है और आधार हमारे पास में क्या है? सौ है। अब ये जो अट्ठासी है ये प्लस का है, सौ किसका है? माइनस का है। तो माइनस की संख्या बड़ी है तो चिन्ह किसका आएगा? माइनस का। तो माइनस का बारह विचलन आ गया, ठीक है। अब क्या ज्ञात करेंगे? परावर्त्य अंक, परावर्त्य अंक ज्ञात करेंगे तो ये माइनस के तो दोनों किसके हो जाएंगे? प्लस के। तो बारह किसका हो गया? प्लस का हो गया। और वही तीन लाइन इस प्रकार। कितने अंक बाहर लिखेंगे? दो जीरो है तो दो अंक बाहर लिखेंगे, तीन और दो, बाकी अंक अंदर। यहाँ क्या लिखेंगे? भाजक अट्ठासी। यहाँ क्या आ जाएगा? बारह आ जाएगा, परावर्त्य अंक आ जाएगा, ठीक है। वही पहली संख्या सेम की सेम। अब क्या करेंगे? संकेत लिखेंगे। तो पहला संकेत क्या हो जाएगा? एक की गुणा किससे करेंगे? बारह से। तो एक इंटू बारह तो आ जाएगा बारह, ठीक है। तो एक तो यहाँ आ जाएगा, दो यहाँ आ जाएगा। अब इन दोनों को जोड़ेंगे, चार और एक पाँच, तो यहाँ आ गया पाँच आ गया। अब दोबारा क्या करेंगे? नंबर दो में पाँच की गुणा करेंगे बारह से, बारह पाँच साठ, तो यहाँ लिखेंगे छः, यहाँ लिख देंगे जीरो। अब क्या करेंगे? इनको जोड़ेंगे। तो जीरो में दो जोड़ा दो, देखो तीन और दो पाँच, पाँच और छः ग्यारह, तो एक सौ बारह आ गया। अब देखो यहाँ जो भाजक है इससे ये शेषफल ज़्यादा है, ये शेषफल ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। जब भी ये ज़्यादा हो इसके लिए हमें क्या करना होता है, हमें क्या करना होता है, इस प्रकार भाग देना होता है। ये रफ कार्य मैं आपको बता रहा हूँ। एक सौ बारह में यहाँ किसका अट्ठासी का भाग देना होता है, तो हम लिखेंगे अट्ठासी एकम अट्ठासी, घटा देंगे, बारह में से आठ गए चार, ठीक है। तो यहाँ क्या बचा? जीरो, दस हो गए, दस में से आठ गए दो, चौबीस बचा। इस प्रकार हमें अब देखो शेषफल कम आ गया। तो जो ये एक आया है भागफल, इसको तो यहाँ लिखेंगे और ये जो अट्ठासी है इसको यहाँ लिखेंगे, ठीक है। पंद्रह और एक सोलह, अट्ठासी घटाएंगे तो कितना बचेगा? चौबीस। तो ये तो हो जाएगा भागफल, ये हो जाएगा शेषफल।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस, चौदह हज़ार आठ सौ पिचासी में भाग देना है एक सौ तेईस का। तो किसके नज़दीक है? सौ के नज़दीक है। तो आधार कितना हो जाएगा? सौ, ठीक है। उसके बाद में विचलन, विचलन हो जाएगा संख्या माइनस आधार। संख्या हमारे पास में एक सौ तेईस माइनस आधार सौ, तो विचलन कितना हो जाएगा? तेईस। तो विचलन हमारे पास में तेईस आ गया। परावर्त्य अंक, अंक दोनों प्लस किया तो किसके हो जाएंगे? माइनस के, ठीक है। अब वही तीन लाइन खींचनी है इस प्रकार। यहाँ क्या लिखते हैं? भाजक, एक सौ तेईस भाजक। यहाँ क्या लिखते हैं? परावर्त्य अंक। आधार में दो जीरो है तो दो अंक बाहर आ जाएंगे, आठ और पाँच, बाकी अंक अंदर एक, चार और आठ, ठीक है। वही तरीका पहले का पहला अंक सीधा का सीधा उतार दिया। यहाँ लिख देंगे संकेत। संकेत एक में क्या करेंगे? इस एक को इन दोनों से क्या करेंगे? गुणा करेंगे। तो एक इंटू तेईस तो क्या आ जाएगा? माइनस का दो माइनस का तीन, तो यहाँ आ जाएगा माइनस का दो, यहाँ आ जाएगा माइनस का तीन। अब इन दोनों को करेंगे, चार में से दो गया दो, तो नंबर दो संकेत, इस दो का किससे गुणा करेंगे? दो और तीन से, दो और तीन से गुणा करें आया छियालीस, तो चार तो यहाँ आ जाएगा, छः आ जाएगा यहाँ। ऊपर कितना है? आठ है, नीचे कितना है? चार और तीन सात, माइनस के साथ है। आठ में से सात गए कितना बचा? एक। तो नंबर तीन संकेत। अब क्या करेंगे? एक का गुणा करेंगे दो और तीन माइनस के तेईस से, तो सेम संख्या आ जाएगी माइनस तेईस। तो यहाँ आ जाएगा माइनस का दो, यहाँ आ जाएगा माइनस का तीन। पाँच में से तीन गया दो, आठ में से छः और दो आठ गया जीरो। तो ये कितना है? भागफल, भागफल कितना? एक सौ इक्कीस। ये क्या है? शेषफल। शेषफल आ गया हमारे पास में जीरो दो।